बैन और भाईयों, आज कासी ने जो मंत्र दिया, वह मंत्र प्रिदेश में बूँच रहा है, कासी का मंत्र था कि फिर एक बार मोदी सरकार, फिर एक बार, फिर एक बार, और मोदी सरकार का मंत्र आज पुरी देश के अंदर गूँच रहा है, उत्तर, दक्षिन, पूरा, पसिम, देश के अंदर अलग-अलग राज्यों में मुझे जाने का उसर प्राप्त हुआ, मैंने देखा है, जो कासी के मन में है, वही पुरी देश के मन में है, जो कासी सोचती है, आज देश वही सोच रहा है, और कासी की सोच है, कि फिर एक बार मोदी सरकार, और अब की बार, चार सो पार, पैनरवाईयों चार सो पार होना है, तो कासी में नया रिकॉर्ड भी बनना है, सहमत हैं, बनाएंगे? हम सब कासी वास्यों को तिस बात पर गौरव के अन्मोती होनी चाहिए, कि दस वर्स में मोदी जी ने कासी की काया कल्प की है, कासी हमारी अतंत पुराचीन और इत्यास और पुराण सी भी पुराचीन हमेरी पावत्र, पावन नगरी है, आध्यात्मिक नगरी है, बारत की अध्यात्मिक और सांस्कृतिक विरासत का प्रतनिवित्व करती है, लेकिन आजादी के बाद सत्तर वर्सों तक उपिक्सा का दंश जेलती रही, जड़के संक्री थी, विकास का भाव था, ना पानी था, मा गंगा यहां बैती है, वर्णा नदी यहां बैती है, असी नदी का स्तित्व समाप्त कर दिया गया, कासी के घाटों की दुर्गति आप देखते हैं क्या थी, यहां के अंदर अगर हम देखते हैं किस प्रकार की अरग जिक्तारा विवस्ता भैली भी थी, कैसे कासी की गलियों में जूलते वे तार चड़ाते थे, दुर्गतना को अमन्तित करते थे, कासी के अंदर दुर्विवस्ता का आलम हो गया था, और बैन और भाईयों, दस वर्स में जैसे भारत की तक्दीर और तस्वीर को मोदी जी ने बदला, आज भारत का दुनिया के अंदर सम्मान बड़ा है, सेमाएं सुरक्षित्वी हैं, आज भारत नकेवल सुरक्षित्वा है, बलके आतंगबाद और नकसल बाद की समस्या का समाधहन भी किया है.